जैमसी की दोस्तों, आज की सुर्गिय मन्ना का भाग हमने लिया है यशाया की पुस्तक उसका 41 अध्याय और उसका 10 और 11 वचन वचन कहता है, मत डड़, क्योंकि मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताख, क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ, मैं तुझे डड़ करूँगा और निश्चे ही तेरी सहायता करूँगा और अपने धर मैं दाइने हाथ से तुझे सम्हाले रहूँगा देख, जो तुझे से क्रोधित हैं, वे सब लज्चित और अपमानित होंगे और जो तुझे से लड़ते हैं, वे नाश हो जाएंगे, हाँ, मिटे जाएंगे धन्यवाद पिता परमेश्यर, तेरा वचन अद्बूते और सिद्ध है, तो जो कहता है वो खोता है पिता परमेश्यर का वचन, दोस्तों, यह हमें क्या बताता है यह हमें यह बताता है कि जब हम परमेश्यर के वचनों पे चलते हैं, तो शैतान हमें डराता है हमें आजमाईश मिलाता है इसलिए प्रभू कहता है मत डर मत डर क्योंकि तू प्रभू का काम कर रहा है दोस्तों इश्व मसी को भी संसार ने नहीं पैचाना फाल्सियों ने इश्व मसी को गलस समझा वो इश्व मसी की रहा देख रहे थे लेकिन उन्होंने पैचाना नहीं कि यही मसिया है इसलिए वो उन्हें आसमाईश मिलाते थे परिशा मिलाते थे गलत साबित करते थे लेकिन इश्यो मसिय डरे नहीं उसकी तरीके से हमें डरना नहीं है हम जो काम कर रहे हैं प्रभू के लिए कर रहे हैं हम जो काम कर रहे हैं परमीशर की आज्या के अनुसार कर रहे हैं अगर हमारा कोई काम अपने आप को जाची है आप अगर आप कोई काम प्रभू की आज्या के अनुसार नहीं कर रहे हैं तो वो गलत है और अगर आप कोई भी काम परमीशर की आज्या के अनुसार कर रहे हैं प इशू मसी की भक्तनी हूँ और मैं परमेशर के लिए समर्पित हूँ जब तक आप संसार के सामने अपने आपको प्रस्तुत नहीं करेंगे क्योंकि बाइबल में इशू मसी ने आग्या दी है अपने चेलों को, जिसको चुना है उसको आग्या दी है कि तुम को संसार के सामने मेरे गभा बनना है तुमें मेरी गभाई देनी है और उसका गभाई क्या है? उसके वचन, उसकी वानी, उसकी वैवस्ता वो जो चाहता है हमें वो करना है और दुनिया को बताना है कि हम परमेश्व के अनुसार काम कर रहे हैं हम इश्व मसी के अनुगरे के अनुसार काम कर रहे हैं इसलिए जब भी शैतान आपको डरानी की कोशिश करे तो आप ईशु मसी के वशनों पर अपने आपको इस्ठिर रखिए, डड़ रखिए कोई भी रिष्ता देखे हर रिष्ता परमेश्वर ने बनाया है Bible बताती है कि हर रिष्ता परमेश्वर की योर से आता है परमेश्वर ही बनाता है इसलिए हम उस रिष्टे को तूटने से ना डरें क्योंकि परमेश्वर नहीं रिष्टा बनाया है परमेश्वर हमारा पिता है और परमेश्वर ही हमें समालेगा लेकिन परमेश्वर आप से दूर कब हो जाएगा जब आप डर कर परमेशर की नहीं संसार की सुनेंगे जब आप संसार की सुनेंगे जब आप शेतान की सुनेंगे जब आप अपने रिष्टों की सुनेंगे तो आप परमेशर से दूर हो जाएंगे इसलिए चौकरने रहिए हमें परमेशर से दूर नहीं होना है कोई भी स्थिती कोई भी चीज हमें परमिशर से दूर नहीं कर सकती है इसलिए रूमियो का आठ का अठाइस का कहता है अगर उसे हम ध्यान से पढ़ेंगे अगर हम उसको ध्यान से समझेंगे तो हम पाएंगे कि अदबुत परमिशर का आशीश हमारे साथ है और वो हमारा नेके बान है वो हमसे दूर नहीं होगा इसलिए रूमियो आठ का अठाइस क्योंकि मुझे पूर निश्टे है कि ना मृत्यू ना जीवन ना सरदूत ना प्रधानताएं ना वर्तमान ना भवश्य ना शक्तियां ना उचाई ना कहराई और ना कोई सजी हुई वस्तू हमें परमेशर के प्रेम से जो हमारे इशू मसी में है अलग कर सकेगी इसमें हर रिश्टा आ गया मेरे दोस्त मेरी बेहन इसमें हर रिश्टा आ गया इसलिए हम इस बास से हमेशा इस्तिर रहे और बिल्कुल संतुष्ट रहें कि प्रभू का प्यार हमारे साथ है हम जो कर रहे हैं प्रभू के लिए कर रहे हैं शैतान हमें आजवाईशों में डालता है शैतान हमें परिश्या में डालता है शेतान हमारे रिष्टों के दौरा हमें भावनात्मक रूप में ब्लैक मिल करता है लेकिन हमें ब्लैक मिल नहीं होना है हमें परमेशर के लिए चलना है क्योंकि हम परमेशर के लिए चलना है हम जो काम कर रहे हैं परमेशर की आग्या के अनुसार कर रहे हैं और परमेशर के लिए कर रहे हैं और परमेशर के राज्य को बढ़ाने के लिए कर रहे हैं इसमें कहीं कोई गलती नहीं है इसलिए डरिये मत डरिये मत जब हम डरेंगे तो पाप करेंगे जब हम डरेंगे तो परमेशर से दूर हो जाएंगे कि जब हम डरेंगे, तो शैतान हमारे जीवन में काम करेगा, क्योंकि वो आपको डरा रहा है, क्योंकि आपके द्वारा उसका राज्य बढ़ रहा है, क्योंकि आपके द्वारा परमेश्वर का राज्य बढ़ रहा है, परमेश्वर की गवाही, आपके द्वारा दुनिया जा की नहीं है, वो सिरफ डरा सकता है, इसलिए 366 बार Ahab Raimال में परमे इश्वन काँ है, डरो मत मैं तेरे साथ हूं, 366 बार। क्योंकि सिरफ इश्व मेसी जानता है कि शैतान डरा सकता है, और कुछ में कर सकता है, वो जूट-बॉल सकता है, और आपके आसपास जो माहौल है जो इशुमसी को नहीं जानता है उसके द्वारा वो आपको डराएगा इसलिए डरिये मत परमेश्वर में बने रही है अंतिम समय है मेरे भाई, मेरी बहन, प्रभू आने वाला है या समय है, हमें अपने आपको समालना है, हमें आपको इस्थिर करना है कोई भी रिष्टा परमेश्वर से उपर नहीं है कोई भी रिष्टा इशुमसी के प्यार से उपर नहीं है कोई भी रिष्टा कुरूस के उपर नहीं है ईशो मसी ने आपके लिए बले दान किया है ईशो मसी आपके लिए मरा और मर के जिन्दा हुआ है ये हमेशा याद रखिए और आपको उद्धार का दान दिया उसने, स्वर्गा आपका है ये याद रखिए आई हम प्रात्रा करते हैं धन्यवाद पितापर में शराप के पवदिसामर्थी नाम के लिए धन्यवाद सुनने वाले हर भाई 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 इनकी आँखों को खोलिए मन की आँखों को जोतित मैं करिए इश्यो मसिया के पवदिसामर्थी नाम से मांगते प्राथरा आपने सुने को बूल किये, मैं डर को निकाली उनके मन से, उनके जीवन से ऐसी प्राथरा करता हूँ, मैं, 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 मैं